आज हम बताएंगे कि mushroom को कैसे साफ़ करें। तो यहाँ पे देखिए मैंने mushroom को मार्केट से ख़रीदा है और इसे पानी से नॉर्मली धो लिया है। और धोने के बाद क्या करें कि जो ऊपर वाले पार्ट होते हैं ना उसके थोड़े से ऐसे काट लें और उसके छिलके हैं ना ऐसे निकाल लें। ऐसे देखिए बहुत ही आसानी से इसके जो छिलके हैं निकल जाएंगे। इसे फेंके बिल्कुल भी ना। तो यहाँ पे देखिए जो डंठल है उसके मैंने छिलके को निकाल लिया है। अब क्या करें कि इसे भी छिलके को निकाल लें। ये देखिए बहुत ही आसानी से आप इसके जो छिलके होते हैं निकाल सकते हैं। ये देखिए बिना छिलके को निकाले आप इसका यूज बिल्कुल भी ना करें। जब भी आप मार्केट से mushroom को ख़रीदें तो उसे सबसे पहले पानी से धो लें और धोने के बाद ही उसके छिलके को इस तरह से निकाल लें। तो यहाँ पे देखिए मैंने छिलके को निकाल लिया है। बहुत ही आसानी से ये छिलका निकल जाता है। ये देखिए तो मैंने इसे बिल्कुल अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। ये देखिए तब क्या करें कि सारे mushroom को ऐसे साफ़ कर लें और अगर आप इसके डंठल को निकालना चाहें तो आप इसे डंठल को निकाल सकते हैं बहुत ही आसानी से। ये देखिए बहुत ही आस्ते निकालें वरना डंठल जो है टूट जाता है। तो डंठल को भी अलग से ऐसे साफ़ कर लें। बिना छिलके निकाले आप mushroom को बिल्कुल भी यूज ना करें। तो यहाँ देखिए मैंने इसके डंठल को भी अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। और क्या करेंगे कि इसे एक प्लेट में निकाल लें और मैं आपको और दिखाती हूँ एक छील करके कि ये देखिए बहुत ही आसानी से इसके जो छिलके हैं आप निकाल सकते हैं। ये बहुत ही फ़ायदा करता है mushroom. तो mushroom को आप खाएं लेकिन बहुत ही अच्छी तरह से छील करके और साफ़ करके, वरना ये फ़ायदा के जगह नुकसान भी कर सकता है। तो mushroom को आप इस तरह से छील भी सकते हैं। ये देखिए तो यहाँ पे देखिए मैंने mushroom को साफ़ कर लिया है। सारे mushroom को ऐसे ही साफ़ कर लें। mushroom जो है बहुत ही फ़ायदा करता है। इसमें ढेरों सारे मिनरल पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़रूरी है। इसे खाने से विटामिन D3 की जो अगर आपको कमी हो तो इससे पूरी हो जाएगी और इसमें बहुत सारे फाइबर भी पाए जाते हैं। तो आप mushroom को यूज़ बहुत ही अच्छी तरह से कर सकते हैं और बहुत ही सावधानी से। तो यहाँ पे देखिए हमने mushroom को बिल्कुल अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है और ये जो छिलके हैं इसे बिल्कुल फेंके नहीं, इसे खाद बना लें। तो यहाँ पे देखिए मैंने mushroom को बिल्कुल अच्छी तरह से छील लिया है, पर इसे अब साफ़ करना है। तो गर्म पानी लें और उसमें थोड़ा सा नमक डाल के ऐसे मिक्स कर लें और ज़्यादा गर्म पानी नहीं है ये। और क्या करेंगे कि एक बाउल में इसे निकाल लें और ये जो गर्म पानी है इसमें mushroom के ऊपर से डाल देंगे और या तो चम्मच से इसे हल्का सा ऐसे मिक्स कर लें या तो हाथों से ही इसे बिल्कुल अच्छी तरह से साफ़ कर लें। तो मैं इसे अब हाथों से साफ़ कर लेती हूँ। इसे पानी में डाल करके बहुत देर तक छोड़े नहीं, बस ऐसे इसे गर्म पानी से धो लें। देखिए मैंने इसे बिल्कुल अच्छी तरह से धो लिया और एक प्लेट में इसे निकाल लें।
और जो अब हमारा मशरूम है बिल्कुल अच्छी तरह से साफ़ हो गया है। तो अब इस मशरूम को आप जैसे चाहे यूज़ कर सकते हैं। देखिए हमारा जो मशरूम है कितना गंदा पानी निकला है मशरूम से। और यहाँ जो है हमारा मशरूम बिल्कुल अच्छी तरह से साफ़ हो गया है। तब क्या करें, मशरूम को अब काट लें। तो जो भी आप रेसिपी बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से मशरूम को काट लें। मशरूम में ढेरों सारे प्रोटीन भी होते हैं, तो आप इस मशरूम को बच्चों को भी दें। मशरूम खाने से वज़न भी बहुत ही कम होता है, तो आप मशरूम को जैसे चाहें यूज़ करें और बच्चे या बड़े सभी को मशरूम खिलाएं। तो यहाँ पर देखिए हमने सारे मशरूम को काट लिया है। अब इस मशरूम से आप जो भी चाहे बना सकते हैं।